हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हमारी उत्तराखंड प्रेक्टिस सेट वाली सीरीज के सिक्स पार्ट है। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक उत्तराखंड के इतिहासकार नहीं है? इसका आंसर है चंद्र सिंह गढ़वाली। चंद्र सिंह गढ़वाली इतिहासकार नहीं है। चंद्र सिंह गढ़वाली का संबंध पेशावर कांड से है। अगला क्वेश्चन है, किस देवता से कटारमल मंदिर संबंधित है? इसका आंसर है सूर्य। सूर्य देवता से कटारमल मंदिर संबंधित है। कटारमल मंदिर अल्मोड़ा जिले में स्थित है। कुमाऊं में गोरखा शासन कब स्थापित हुआ था? इसका आंसर है 1790 ईस्वी में कुमाऊं में गोरखा शासन स्थापित हुआ था और 1815 में अंग्रेजों के द्वारा गोरखा शासन को समाप्त कर दिया गया। अगला क्वेश्चन है, टिहरी में ढांडक आंदोलन संबंधित था। इसका आंसर है मजदूरों से। टिहरी गढ़वाल में ढांडक आंदोलन मजदूरों से संबंधित था। अगला क्वेश्चन है, टिहरी में डोला पालकी आंदोलन संबंधित था। इसका आंसर है शिल्पकारों से। टिहरी में डोला पालकी आंदोलन शिल्पकारों से संबंधित था। डोला पालकी आंदोलन को जयानंद भारती ने चलाया था। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर कौन था? इसका आंसर है ई गार्डनर। कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर ई गार्डनर था और कुमाऊं का second commissioner G W Traill था। अगला क्वेश्चन है, चांदपुर गढ़ का राज्य स्थित था। इसका आंसर है चमोली में चांदपुर गढ़ का राज्य स्थित था। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड के प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल गोविषाण की पहचान की गई है। इसका आंसर है काशीपुर में उत्तराखंड के प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल गोविषाण की पहचान की गई है। अगला क्वेश्चन है, अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई? इसका आंसर है 1912 में अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना हुई और 1918 में गढ़वाल कांग्रेस की स्थापना हुई। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में प्राचीन ऐतिहासिक स्थान जो कत्यूरी राजाओं का मुख्य स्थान भी रहा है। इसका आंसर है बागेश्वर। बागेश्वर कत्यूरी राजाओं का मुख्य स्थान भी रहा है। अगला क्वेश्चन है, सरला बहन का मूल नाम था। इसका आंसर है कैथरीन हेलीमन सरला बहन का मूल नाम था। अगला क्वेश्चन है, कुली बेगार आंदोलन कब और कहां से प्रारंभ हुआ? इसका आंसर है 13-14 जनवरी 1921 को बागेश्वर में कुली बेगार आंदोलन प्रारंभ हुआ। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं का प्रथम स्वाधीनता संग्राम सेनानी किसे माना जाता है? इसका आंसर है कालू मेहरा को। कालू मेहरा ने अठारह सौ सत्तावन में क्रांतिवीर नामक संगठन बनाया था। कालू मेहरा को कुमाऊं का प्रथम स्वाधीनता संग्राम सेनानी माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में डोला पालकी आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? इसका आंसर है जयानंद भारती उत्तराखंड में डोला पालकी आंदोलन के प्रवर्तक थे। अगला क्वेश्चन है, गढ़ केसरी नाम से प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी थे। इसका आंसर है अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा गढ़ केसरी नाम से प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी थे। अगला क्वेश्चन है, चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद 25 जुलाई 1944 को किसका निधन हुआ? इसका आंसर है श्रीदेव सुमन। श्रीदेव सुमन का चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद 25 जुलाई 1944 को निधन हुआ था। अगला क्वेश्चन है, पेशावर कांड का नायक किसे कहा जाता है? इसका आंसर है वीर चंद्र सिंह गढ़वाली को पेशावर कांड का नायक कहा जाता है। पेशावर कांड 23 अप्रैल 1930 को हुआ था और वीर चंद्र सिंह गढ़वाली को गोली चलाने का आदेश रिकेट ने दिया था। अगला क्वेश्चन है, कत्यूरी राजवंश का संस्थापक कौन था? इसका आंसर है बसंत देव। कत्यूरी राजवंश का संस्थापक बसंत देव था। अगला क्वेश्चन है, उत्तरांचल उत्थान परिषद का गठन कब और किसने किया? इसका आंसर है तीस इकतीस मई 1988 को सोबन सिंह जिन्ना ने उत्तरांचल उत्थान परिषद का गठन किया। अगला क्वेश्चन है, पुराणों के अनुसार मानव के आदि पूर्व मनु का निवास और धन के देवता कुबेर की राजधानी बद्रिका आश्रम के पास किस स्थान पर थी? इसका आंसर है अलकापुरी। अलकापुरी में मनु का निवास और धन के देवता कुबेर की राजधानी स्थित थी। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन ग्रंथों में निम्न में से किसके लिए भृंगतुंग शब्द प्रयुक्त किया गया है? इसका आंसर है केदारनाथ। केदारनाथ के लिए प्राचीन ग्रंथों में भृंगतुंग शब्द प्रयुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, रामायण कालीन बाणासुर की राजधानी थी। इसका आंसर है जोशीमठ। जोशीमठ रामायण कालीन बाणासुर की राजधानी थी। अगला क्वेश्चन है, चक्रवर्ती सम्राट भरत जिनके नाम पर अपने देश का नाम भारत पड़ा का जन्म हुआ था। इसका आंसर है कण्व आश्रम में चक्रवर्ती सम्राट भरत का जन्म हुआ था और कण्व आश्रम मालिनी नदी के तट पर स्थित है और यहीं पर कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना भी की थी। अगला क्वेश्चन है, महाभारत के वन पर्व के अनुसार पुलिंद राजा सुबाहु की राजधानी थी। इसका आंसर है श्रीनगर। महाभारत के वन पर्व के अनुसार पुलिंद राजा सुबाहु की राजधानी श्रीनगर थी। अगला क्वेश्चन है, गोरखा कालीन नेथड़ा का किला कहाँ है? इसका आंसर है अल्मोड़ा में। गोरखा कालीन नेथड़ा का किला अल्मोड़ा में है। अगला क्वेश्चन है, किस ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द प्रयुक्त किया गया है। इसका आंसर है ऐतरेय ब्राह्मण में उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द प्रयुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, अल्मोड़ा के जाखन देवी मंदिर से किसके निवास की पुष्टि होती है? इसका आंसर है यक्ष। अल्मोड़ा के जाखन देवी मंदिर से यक्षों के निवास की पुष्टि होती है। अगला क्वेश्चन है, कनकपाल निम्न में से किस वंश का शासक था? इसका आंसर है पंवार। कनकपाल पंवार वंश का शासक था। अगला क्वेश्चन है, चंद राजाओं का राज्य चिन्ह था। इसका आंसर है गाय। चंद राजाओं का राज्य चिन्ह गाय था। अगला क्वेश्चन है, चंपावत स्थित राजबुंगा किला बनवाया था। इसका आंसर है सोमचंद ने चंपावत में स्थित राजबुंगा का किला बनवाया था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में किस राजवंश को उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है? इसका आंसर है कार्तिकेयपुर वंश को उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, कार्तिकेयपुर राजवंश की राजभाषा थी। इसका आंसर है संस्कृत। कार्तिकेयपुर राजवंश की राजभाषा संस्कृत थी और इनकी लोक भाषा पाली थी। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति कुणिंद समकालिक थे। इसका आंसर है मौर्यों के। कुणिंद मौर्यों के समकालिक थे। अगला क्वेश्चन है, आदि शंकराचार्य ने कब केदारनाथ तीर्थ में देह त्याग किया था? इसका आंसर है 820 ईस्वी में आदि शंकराचार्य ने केदारनाथ तीर्थ में देह त्याग किया था। अगला क्वेश्चन है, कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था। इसका आंसर है अमोघभूति। कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक अमोघभूति था। अगला क्वेश्चन है, दुष्यंत और शकुंतला का प्रेम प्रसंग जुड़ा है। इसका आंसर है कण्व आश्रम से। दुष्यंत और शकुंतला का प्रेम प्रसंग कण्व आश्रम से जुड़ा है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान गढ़वाल क्षेत्र हेतु गढ़वाल नाम कब अस्तित्व में आया? इसका आंसर है 1515 ईस्वी में गढ़वाल नाम अस्तित्व में आया था। अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों और गोरखों के मध्य सुगौली की संधि कब हुई थी? इसका आंसर है 1816 में अंग्रेजों और गोरखों के मध्य सुगौली की संधि हुई थी और सुगौली बिहार में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, गोरखों ने गढ़वाल पर पूर्ण अधिकार किया। इसका आंसर है 1804 में गोरखों ने गढ़वाल पर पूर्ण अधिकार किया था। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल के इतिहास में झांसी की रानी की संज्ञा किसे दी गई है? इसका आंसर है तिलू रौतेली को गढ़वाल के इतिहास में झांसी की रानी की संज्ञा दी गई है। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।